Welcome back to my lecture number five of tarot cards. मैं Surbhi Goyal हूँ, एक हॉरोस्कोप रीडर, एक न्यूमरोलॉजिस्ट, एक tarot card रीडर और एक वास्तु कंसल्टेंट। और आज हम हैं मेरे tarot card tutorial के lecture नंबर फाइव पे। आज आप जो मेरी स्क्रीन पे देख रहे हैं, बेसिकली ये है वास्तु थ्रू tarot cards. आज के लेक्चर में हम ये समझेंगे कि जब भी आप कोई कार्ड पिक करते हैं तो मैंने आपको अपने प्रीवियस लेक्चर्स में बताया है कि आप नंबर को पढ़ेंगे, आप कलर को पढ़ेंगे, आप साइन लैंग्वेज को कैसे पढ़ेंगे वो हम आगे के लेक्चर्स में समझेंगे। बहुत सारी चीजें हैं जिनको रीड करके हम एक प्रिडिक्शन देते हैं, बट साथ-साथ हम ये भी बता सकते हैं tarot कार्ड को देख के कि कैसे कौन से घर, आपके घर के अंदर कौन सी डायरेक्शन डिसबैलेंस्ड है, कहाँ पे इम्बैलेंसेस है, कहाँ पर शायद आपने वास्तु के हिसाब से कुछ गड़बड़ी किया हुआ है, हेंस आपके इश्यूज आ रहे हैं। जब भी आप tarot कार्ड्स को रीड करेंगे तो बहुत सारे कार्ड्स तो आपको पॉजिटिव मिलेंगे और बहुत सारे कार्ड्स आपको नेगेटिव भी मिलेंगे। कभी तो आप अपने क्लाइंट को ये बताएँगे कि प्रिडिक्शन बहुत पॉजिटिव होगी, कभी आप बताएँगे कि प्रिडिक्शन बहुत नेगेटिव होगी। अगर आपकी प्रिडिक्शन नेगेटिव होने वाली है, मतलब अगर किसी क्वेश्चन पे आपने अपने क्लाइंट का नेगेटिव कार्ड पिक किया और आप उन्हें कुछ नेगेटिव बताना चाहते हैं, इसका मतलब है कि जो उस कार्ड से रिलेटेड डायरेक्शन है वहाँ पे कुछ ना कुछ, कोई ना कोई प्रॉब्लम जरूर है। अगर आपको वास्तु भी आता है तो आप और अच्छे से समझ पाएँगे कि क्या इश्यूज हो सकते हैं, लेकिन अगर आपको वास्तु नहीं आता है तब भी एटलीस्ट आप उन्हें ये बता देंगे कि आपके घर का कौन सा कॉर्नर, कौन सी डायरेक्शन का कॉर्नर ठीक जगह पर नहीं बैलेंस्ड है एंड हेंस आपको रेमेडीज करने चाहिए। तो जो कार्ड्स का स्ट्रक्चर है वो मैं अपने प्रीवियस लेक्चर्स में ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। अगर आपने वो मिस किया है तो प्लीज आप मेरे प्रीवियस लेक्चर्स को सुनिए। जो tarot कार्ड्स होते हैं, जस्ट फॉर अ रिकैप मैं एक बार और आप सबको ये बताती हूँ कि जो भी हमारे tarot कार्ड्स होते हैं ये दो पोर्शंस में डिवाइडेड होते हैं। पहला हो गया मेजर आर्काना और दूसरा होता है माइनर आर्काना। जैसे ताश के पत्ते होते हैं ना, उसमें फोर सूट्स होते हैं, फोर डेक्स होते हैं, जैसे पान, चिड़ी, डायमंड, हार्ट, इस तरह से। उसी तरह से जो tarot कार्ड्स है वो एक तो मेजर और माइनर आर्काना में डिवाइडेड होता है। जो मेजर आर्काना है उसमें तो कार्ड्स आते हैं बहुत सारे, बट जो माइनर आर्काना है वो फर्दर डिवाइडेड होता है फोर सेक्शंस में। मैंने कार्ड्स का स्ट्रक्चर बहुत अच्छी तरह से पढ़ाया है प्रीवियस लेक्चर्स में, ये सिर्फ एक छोटा सा रिकैप है। अगर आपको स्ट्रक्चर समझने में प्रॉब्लम है तो I will again से कि आप मेरा पुराना लेक्चर सुनिए। मेरे यूट्यूब चैनल पे पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है टैरो कार्ड्स का, उसमें से आप वन बाय वन लेक्चर्स को फॉलो कर सकते हैं। सो, जो माइनर आर्काना होता है वो अगेन फोर पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। पहला होता है स्वॉर्ड्स, एक सिंबल होता है पूरा स्वॉर्ड्स का जिससे पता चलता है कि स्वॉर्ड का कार्ड है। दूसरा होता है पेंटिकल्स। पेंटिकल्स के लिए कार्ड में इस तरह का ऐसे स्टार सिंबल बना होता है। जो थर्ड होता है वो होती है वॉन्ड्स। वॉन्ड्स होती है कुछ ऑलिव ट्री की ब्रांच जैसी बनी होती है और ये आपको वॉन्ड्स के सारे कार्ड्स में ये डिजाइन मिलेगा। एंड लास्ट होता है कप्स, जिसमें कप्स आपके बने होते हैं। तो इस तरह जो टैरो कार्ड्स है वो डिवाइडेड होते हैं एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में। अब ये स्ट्रक्चर आज मैं आपको क्यों बता रही हूँ? ये स्ट्रक्चर मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मुझे समझाना है कि आप किस तरह से आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन से कार्ड से आपकी कौन सी डायरेक्शन इधर उधर थोड़ी बहुत हिली हुई है। हो सकता है थोड़ी बहुत, हो सकता है बहुत ज्यादा। जब आप मेरा फुल कोर्स करेंगे, अगर आप मेरा फुल पेड कोर्स करते हैं तो उसमें मैं सारी रेमेडीज भी बताती हूँ और भी बहुत कुछ है जो आपको समझने के लिए मिलता है, लेकिन यहाँ से आप पूरा बेसिक कोर्स इजीली समझ जाएंगे। तो जो हमारा मेजर आर्काना का डेक होता है, मेजर आर्काना टैरो कार्ड्स में हमारी लाइफ के मेजर इवेंट्स दिखाते हैं, जो बड़ी-बड़ी घटनाएं होती हैं, जिनसे हमारी लाइफ में कुछ ट्रांसफॉर्मेशंस आते हैं, इस तरह की चीजें हमें मेजर आर्काना दिखाते हैं। तो मेजर आर्काना होता है स्काई एलिमेंट, और जब भी आप कोई कार्ड मेजर आर्काना का पिक करेंगे तो वो कौन सी डायरेक्शन रिप्रेजेंट करेगा? या तो वो सेंटर रिप्रेजेंट करेगा, सेंटर ऑफ द हाउस, जिसको हम ब्रह्म स्थान भी कहते हैं। आइडियली ये जो एरिया है ये एक खाली एरिया होना चाहिए। ये आपके घर का सेंटर मोस्ट पोर्शन होता है और ये घर का एक डॉट पॉइंट नहीं होता है, one tenth of the house होता है। साथ ही साथ वेस्ट, सेंटर और वेस्ट, ये दोनों ही डायरेक्शंस को रिप्रेजेंट करता है मेजर आर्काना। तो अगर रीडिंग करते टाइम आपका मेजर आर्काना का कोई नेगेटिव कार्ड आता है तो इसका मतलब है आप सेंटर की डायरेक्शन को चेक करेंगे और आप वेस्ट के डायरेक्शन को चेक करेंगे। आप बिना क्लाइंट के घर में जाए आप बोल सकते हैं कि आपके ब्रह्मस्थान में कोई प्रॉब्लम है या आपके वेस्ट में चीजें उस तरह से रखी हुई है जिस तरह से नहीं होनी चाहिए। अगर मैं बात करूंगी स्वॉर्ड्स की, तो स्वॉर्ड्स का मतलब होता है एयर एलिमेंट, और एयर एलिमेंट हमारे वास्तु में कौन से डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है?
नॉर्थ वेस्ट। यहाँ पे अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप घर के नॉर्थ वेस्ट को ठीक कराएँगे। कमिंग टू पेंटिकल्स जो होता है अर्थ एलिमेंट, अर्थ एलिमेंट जो होता है वो हमारे वास्तु में रिप्रेजेंटेड होता है बाय डायरेक्शन साउथ वेस्ट। तो आप इस डायरेक्शन को चेक करेंगे। सपोज आपके पास पेंटिकल्स का कोई पॉजिटिव कार्ड आता है तो इसका मतलब क्या है कि जो आपके घर का साउथ वेस्ट डायरेक्शन है वो बहुत अच्छे से आपने बैलेंस किया हुआ है, और अगर आप और बेनिफिट लेना चाहते हैं तो आप कुछ-कुछ रेमेडीज कर सकते हैं जिससे आपको साउथ वेस्ट का और ज्यादा बेनिफिट मिले। Now coming to wands, wands से हमें क्या पता चलता है? फायर एलिमेंट, और फायर एलिमेंट की दो डायरेक्शंस होती हैं, एक होता है साउथ और एक होती है साउथ ईस्ट। अब अगर हम लास्ट सूट के पास आएँगे जो कि होता है कप्स का, तो कप का मतलब है वाटर एलिमेंट, और वाटर एलिमेंट में डायरेक्शन आती है नॉर्थ की और डायरेक्शन आती है नॉर्थ ईस्ट की। एंड मैं आपको स्वॉर्ड जो कि एयर एलिमेंट है यहाँ पर ईस्ट डायरेक्शन लिखवाना भूल गई थी। स्वॉर्ड्स में नॉर्थ वेस्ट भी आता है और ईस्ट भी आता है। ये दोनों ही डायरेक्शंस हमारे वास्तु में इन, एयर एलिमेंट हमारे वास्तु में इन दोनों ही डायरेक्शन से रिप्रेजेंट किया जाता है। अब अगर आप कोई भी कार्ड पिक करते हैं स्वॉर्ड्स का, तो आप बिना दिखे बोल सकते हैं अगर वो नेगेटिव है कि आपके घर का नॉर्थ वेस्ट और आपके घर का ईस्ट यहाँ पर प्रॉब्लम है। हो सकता है कि आपने ईस्ट में कोई आ, भारी भारी सामान रखा हो, बड़े बड़े कबर्ड्स बनाए हो, बड़े बड़े स्टोर्स बनाए हो। हो सकता है कि आपने नॉर्थ वेस्ट में रेड कलर यूज किया हो। कुछ भी हो सकता है, कोई भी तरह से ये डिसबैलेंस्ड हो सकते हैं। अगर ये कार्ड आपका पॉजिटिव आता है स्वॉर्ड्स का, तो आप क्या बोलेंगे कि आपने अपनी नॉर्थ वेस्ट और ईस्ट को घर में बहुत अच्छी तरह से बैलेंस किया है और आप चाहें तो कुछ और भी बीच में कर सकते हैं। सो, एक तो होता है ये तरीका कि आप कार्ड को देख के समझ जाएँगे कि कौन सी डायरेक्शन आपकी बैलेंस्ड है या कौन सी डायरेक्शन में थोड़े से काम की जरूरत है। अब एक चीज और होती है, एक और तरीके से कार्ड्स में डायरेक्शंस देखी जाती हैं। जब मैंने आपको न्यूमरोलॉजी थ्रू टैरो का लेक्चर पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि जो ये नंबर्स होते हैं, हर नंबर एक प्लैनेट को रिप्रेजेंट करता है। टैरो कार्ड्स में आपको वन टू नाइन के अलावा दो नंबर्स और मिलते हैं, एक नंबर होता है जीरो और एक नंबर होता है टेन। जब हम प्लैनेट्स की बात करते हैं तब हम नंबर जीरो और टेन को भी नंबर वन की तरह ही लेते हैं। इसका मतलब यहाँ पर ये है कि जो भी नंबर जीरो है, नंबर वन है और नंबर टेन है, इन तीनों का रिप्रेजेंटेशन सेम ही रहने वाला है। ऑल राइट, अब आप देखिए जो नंबर वन है वो किस डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, नंबर सॉरी किस प्लैनेट को रिप्रेजेंट करता है। नंबर वन रिप्रेजेंट करता है सन को, नंबर टू रिप्रेजेंट करता है मून को, नंबर थ्री रिप्रेजेंट करता है जुपिटर को। ये सारे नंबर्स की जो डिटेल्स हैं वो मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। नंबर फोर का मतलब होता है राहु। नंबर फाइव का क्या मतलब होता है? इट मीन्स मर्क्यूरी, बुध का प्लैनेट होता है ये। नंबर सिक्स जो होता है उसका मतलब होता है वीनस। नंबर सेवन होता है केतु। नंबर एट होता है सैटर्न एंड नंबर नाइन होता है मार्स। इन प्लैनेट्स को हमने बहुत अच्छी तरह और बहुत अच्छे से डिटेल में भी पढ़ा है। अब थोड़ा सा और आगे लेके जाती हूँ। मान लीजिए कि ये आपका एक घर है, मान लीजिए यहाँ पे आपके पास है डायरेक्शन नॉर्थ, ये आया ईस्ट, ये हुआ साउथ और ये हुआ वेस्ट। उसके बाद चलते हैं थोड़ी सी सब डायरेक्शंस में, तो ये आ गई आपकी नॉर्थ ईस्ट की डायरेक्शन, ये हो गई आपकी साउथ ईस्ट की डायरेक्शन, यहाँ पर आया साउथ वेस्ट और यहाँ पर आया नॉर्थ वेस्ट। ठीक है, ये हो गए आपके डायरेक्शंस। हर डायरेक्शन में हम मानते हैं कि कोई ना कोई प्लैनेट बैठा हुआ होता है। अब जो नॉर्थ की डायरेक्शन है वहां पे हम मानते हैं कि हमारे प्लैनेट मर्क्यूरी बैठे हैं। नॉर्थ ईस्ट में हम जुपिटर को भी मानते हैं, मैं यहाँ पे राइट नहीं कर पा रही हूँ। नॉर्थ ईस्ट में जुपिटर भी मानते हैं और हम केतु भी मानते हैं। अगर मैं ईस्ट के पास आऊंगी तो जो सूरज की रोशनी है वो हमें ईस्ट से मिलती है। सूरज हम मानते हैं ईस्ट से उगता है, इसलिए ईस्ट रिप्रेजेंट करता है सन को। जो वीनस है हमारा वो होता है साउथ ईस्ट में। साउथ में होता है हमारा मार्स। साउथ वेस्ट में होता है राहु। वेस्ट में हम मानते हैं कि हमारा जो प्लैनेट है सैटर्न वो होता है, और नॉर्थ वेस्ट में हम मानते हैं मून। उसके बाद बचा आपके घर का ये जो सेंटर एरिया होता है, यहाँ पर हम केतु को भी मानते हैं, सेंटर में भी हम केतु को मानते हैं। अब देखिए, जब भी आप अपने कार्ड्स पढ़ेंगे, जब भी आप अपने टैरो कार्ड्स को पढ़ेंगे, हर टैरो कार्ड पर कोई ना कोई नंबर होगा।
या तो वो सिंगल डिजिट नंबर होगा जैसे one, zero, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, या फिर वो नंबर डबल डिजिट्स में भी हो सकता है जैसे ten, eleven, twelve, thirteen. Suppose आपके टैरो कार्ड पे नंबर है थर्टीन, तो इस नंबर को आप क्या करेंगे, सिंगल डिजिट में रिड्यूस करेंगे। वन प्लस थ्री मतलब फोर। तो जो टैरो कार्ड जहाँ पे नंबर थर्टीन है उसको हम नंबर फोर की तरह ट्रीट करेंगे। सपोज आपके टैरो कार्ड में नंबर है फोर्टीन, मान लीजिए कि आपने टैरो कार्ड पिक किया और कार्ड नंबर है फोर्टीन, तो फोर्टीन को आप सिंगल डिजिट में रिड्यूस करेंगे, one plus four is equal to five, और आपका जो नंबर है वो हो जाएगा फाइव और आपका जो प्लैनेट है वो हो जाएगा मर्क्यूरी। अब अगर मर्क्यूरी की मैं बात करूँगी तो मर्क्यूरी को हम कौन सी डायरेक्शन से देखते हैं, यहाँ देखिए नॉर्थ की डायरेक्शन से। तो आपको समझ में आया कि कैसे एक और भी तरीका है, दो डायरेक्शंस या एक डायरेक्शन तो मैंने आपको बता दिया कि हम आरकाना के बेसिस पे डिसाइड करते हैं, और दूसरी डायरेक्शन जो हम डिसाइड करते हैं वो होती है on the basis of planet. Planet के बेसिस पर और आरकाना के बेसिस पर, दोनों ही चीजों के बेसिस पर हम ये डिसाइड करते हैं कि आप टैरो कार्ड में कहाँ पे कौन सी डायरेक्शन को कैसे रीड करते हैं। तो फ-, और इसको सिंप्लीफाई करने के लिए सो that आप अपने नोट्स भी मेरे लेक्चर्स के साथ साथ प्रिपेयर करते जाएँ, मैं आपके लिए यहाँ पे फिर से टेबल बना देती हूँ पूरी, आप भी इसे बनाइए। जो जो भी मैं पढ़ा रही हूँ उसे प्लीज सुनिए, दो बार सुनिए, तीन बार सुनिए और उसी चीज को नोट्स बना लीजिए। आपको लाइफ में मैं गारंटी करती हूँ when it comes to tarot cards ना किसी बुक की जरूरत पड़ेगी, ना ही आप कभी किसी पर डिपेंडेंट होंगे। आपको कभी कोई extra material, extra reading material ढूंढना ही नहीं पड़ेगा। तो चलिए अब आ जाते हैं हम डायरेक्शंस पे। अगर मैं यहाँ डायरेक्शंस लिखूँगी तो नंबर वन टेन जीरो ये हुआ सन, सन का मतलब हुआ ईस्ट। तो एक तो आपने नंबर वन से देख लिया ईस्ट। अब आप देखेंगे कि ये कौन से आरकाना का कार्ड है, तो जिस भी आरकाना का कार्ड होगा वो डायरेक्शंस प्लस नंबर की डायरेक्शन, ये सारी ही डायरेक्शंस को टोटल करके आप बताएँगे कि आपके घर के ये दो या तीन डायरेक्शंस में प्रॉब्लम है, प्लीज लुक इनटू it और इन चीजों को ठीक कर लीजिए। अगर मैं मून की बात करूँगी तो यहाँ देखिए ये मून किस डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, नॉर्थ वेस्ट। नॉर्थ और वेस्ट के बीच की डायरेक्शन है, it is called north west. अगर हम जुपिटर की बात करेंगे तो जुपिटर मतलब नॉर्थ ईस्ट। नॉर्थ ईस्ट बोला जाता है ना हमेशा कि जो आपके घर का मंदिर है उसे नॉर्थ ईस्ट में बनाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर जुपिटर का वास होता है। जुपिटर मतलब गुरु का प्लैनेट।
इस चीज को और अच्छे से समझना चाहते हैं तो प्लीज मेरा न्यूमरोलॉजी थ्रू टैरो कार्ड्स का लेक्चर जरूर फॉलो कीजिए। I think वो लेक्चर नंबर थ्री है, बट आप पूरी सीरीज फॉलो करेंगे तो I always say कि आप बहुत अच्छा अंडरस्टैंड करेंगे। नंबर फोर इज राहु, इसका मतलब ये हो गई साउथ वेस्ट की direction. Number five is Mercury, मतलब नॉर्थ की डायरेक्शन। नंबर सिक्स आया वीनस, लग्जरीज की डायरेक्शन। ये कौन सी होती है? South east. South और ईस्ट के बीच की जो ये डायरेक्शन होती है इसे बोलते हैं हम साउथ ईस्ट। नंबर सेवन हुआ हमारा सेंटर भी हुआ और हमारा नॉर्थ ईस्ट भी हुआ। वैसे भी आपके घर में कितने भी दोष हों, कुछ भी हो, अपने एंट्रेंस का और अपने घर के सेंटर का ध्यान हमें हमेशा रखना चाहिए। थोड़ी बहुत नॉलेज मैं अपने यूट्यूब चैनल पे भी वास्तु की देने की कोशिश करती हूँ। अगर आप चाहते हैं तो आप मेरे वास्तु के लेक्चर्स और वास्तु टिप की प्लेलिस्ट को भी सुन सकते हैं, या आप इंस्टा पे मैं वास्तु से रिलेटेड बहुत टिप्स देती रहती हूँ, आप चाहते हैं तो आप उसको भी सुन सकते हैं। कमिंग टू नंबर एट, अगर आप सैटर्न की डायरेक्शन को ठीक करना चाहते हैं तो आपको वेस्ट की डायरेक्शन ठीक करनी है, और अगर आप अपने मार्स को ठीक करना चाहते हैं तो आपको साउथ की डायरेक्शन को ठीक करना पड़ेगा। ये थी डायरेक्शंस की बात। मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि किस तरह आप अपने क्लाइंट को बोलेंगे कि अरे नॉर्थ में कचरा का डब्बा तो नहीं है, अरे आपका साउथ ईस्ट बिगड़ा हुआ तो नहीं है, आपके साउथ वेस्ट में प्रॉब्लम तो नहीं है। और अगर आपको भी कुछ नहीं आता वास्तु में और आपके क्लाइंट को भी कुछ नहीं पता, तो कम से कम आप ये तो कह ही सकते हैं कि देखिए आपकी ये ये डायरेक्शंस गड़बड़ है, इसलिए प्लीज आप कुछ कुछ रेमेडीज जो भी, अगर आप पूरा course मेरा करते हैं तो, या आप कहीं से भी अगर आपने पढ़ा है रेमेडीज के बारे में, वास्तु रेमेडीज, तो आप उन्हें बता सकते हैं कि आप ऐसी छोटी-छोटी सी चीजें कर लीजिए जिससे आप अपने घर के इस कॉर्नर को बैलेंस कर पाएंगे। ऑलराइट, अब चलिए मैं आपको एक प्रैक्टिस करवाती हूँ और प्रैक्टिस मैं आपको किस तरह से कराऊंगी। प्रैक्टिस के लिए मैं अपनी पीपीटी खोलती हूँ, एक कार्ड आपके सामने खोलती हूँ और उससे आपको पता चलेगा कि कैसे आप कार्ड्स में, कैसे आप पीपीटी के थ्रू, पीपीटी के हेल्प से, सॉरी, कैसे आप कार्ड्स के थ्रू आप डायरेक्शंस को आइडेंटिफाई कर पाएंगे। चलिए let us से मैं आपके सामने अपना ये एक कार्ड खोलती हूँ एम्प्रेस का। अब देखिए हमें यहाँ पे अगर डायरेक्शंस आइडेंटिफाई करनी है तो हम कैसे करेंगे। जो ये एम्प्रेस का कार्ड होता है, सबसे पहले आप क्या देखेंगे, नंबर। कार्ड पे नंबर है थ्री, ये देखिए नंबर है थ्री। थ्री का मतलब हो गया जुपिटर, और मैंने आपको बताया कि जो जुपिटर है उसकी डायरेक्शन क्या होती है, आपके घर का नॉर्थ ईस्ट।
ये हुआ पहला पॉइंट और ये मिली आपको आपकी पहली डायरेक्शन। दूसरा पॉइंट क्या चेक करना है आपको, कौन सा आरकाना है ये। तो जब आप कार्ड्स पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा, ये जो द एम्प्रेस का कार्ड है ये होता है मेजर आरकाना का कार्ड। मेजर आरकाना का मतलब होता है स्काई एलिमेंट, और मैंने आपको बताया स्काई एलिमेंट का मतलब है घर का सेंटर प्लस वेस्ट, ये दोनों डायरेक्शंस। अब आपको क्या देखना है, आपके पास कौन सी थ्री डायरेक्शंस आ गई, एक तो ये, एक ये और एक ये। इसका मतलब इस कार्ड से टोटली आप कौन से डायरेक्शंस के बारे में पता लगा पाएँगे। एक तो हुआ आपका नॉर्थ ईस्ट, दूसरा हुआ आपका सेंटर ऑफ द हाउस और तीसरा हो गया आपका वेस्ट। सो आप अपने नॉर्थ ईस्ट, सेंटर और वेस्ट, इन तीनों ही डायरेक्शंस के बारे में आप कह सकते हैं, क्योंकि ये कार्ड बहुत पॉजिटिव कार्ड है तो आप कह सकते हैं कि देखिए आपकी ये डायरेक्शंस बहुत अच्छी हैं और क्लाइंट को प्रॉब्लम आ रही है लेकिन आपने पॉजिटिव कार्ड पिक किया है, तो आप कह सकते हैं कि आपके साथ अच्छा होने वाला है, बस इन तीन डायरेक्शंस का थोड़ा सा ध्यान रखिए और थोड़ी सी रेमेडीज कर लीजिए। तो ये था, this was all about my lecture number five, जिसमें मैं आपको समझाना चाहती थी कि कैसे आप tarot कार्ड से घर की वास्तु तक पहुँच सकते हैं।